शिमारू के नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें संभाल कर रखना एसे फिर कभी इसके हाथ में लगनी चाहिए डोंट वरी मैं वैसे भी कल से पहले इसको होश आएगा नहीं और तब तक अदालत अपना फैसला सुना चुकी होगी अभय की किस्मत का फैसला तुमेट कर चुके ट्रागीनी सिंगानिया कभी नहीं हारते कभी नहीं पाईसला हार मत मानिये हमी माता रानी पर पूरा विश्वासे अब मैं आज ही गर वापस आएगे दादू देखे ना हमने पापा की वेलकम करने के लिए क्या बताया है अच्छा है ना दादू चाचू खुश होंगे ना इससे देखकर पापिटा श्रद्दा भाभी वो कहा रह गई पूरी जात निकल गई पर वो खर वापस नहीं लोटी है आरती हो सकता है वो सीधा कोट में ही आए अधारी पचरी पूरी रात परेशाद रही होगी दीदू को तो आज आना चाहिए था हमें तो घबरात हो रही है कि उन्हें रागनी के हां कुछ सबूत मिला भी या नहीं अपना अपना क्लोजिंग स्टेटमेंट दीजे आप दोनों जद सहब मैं अदालत से दर्ख्वास करूंगा कि अवैतरी पाटी को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए अब क्या होगा कहां है दीदू अब वह होगा आपाटी का नाम अभ चूश मी आती है पती का नाम क्या प्यार है बट का शी आवाज अदालत तक पौछ पाती असा हो नहीं सकता श्रत्था पर जब तब तुम यहां हो ना तो उसके भी किसी काम की नहीं हो और अभय को पासी की सजा मिलके रहेगी समझी नहीं यह नहीं हो सकता यह तो नहीं हो सकता ना कि अदालत दिन बर आप लोगों के लिए इंतिजार करती रहे कि आपका सबूत कब आएगा कोई सबूत नहीं आने वाले हैं जट सहाब मेरी आप से रिक्वेस्ट है कि आप जल्दी से जल्दी अपना फैसला सुलाईए तो नहीं है तो नहीं हमारी दीदू लाने गई हैं तो आप से विंती है कि थोड़ा वक्त हमें देदी जाए यह भे कि जिंदगी का सवाल है बस वो आती होंगी जब आज फैसला हो ही जाना है तो मैं अदालत से दर्ख्वास्त करता हूं कि थोड़ा सा समय और दिया जाए ताकि किसी निर्दोष को सजाना मिले ठीक है आप शद्धात रिपाटी को फोन लगाईए और आपकी क्लाइन रागेनी सिंगानिया का है उन्हें पता भी है कि आज इस केस की आतरी सुनवाई है और यह उनके पती की हत्या का केस है उन्हें तो यहां होना चाहिए था ना और यहां से ना कोट तक पहुशना ना मुमकी निश्रता पर डोंट वरी जैसे आदालत अपना फैसला सुना देगी ना मैं तुम्हें छोड़ दूंगी वो भी जिन्दा है थापी तो पांच से थोड़ा ठरूग वो निर्दोश को कभी सजा नहीं देते और नहीं बार तुम्हारी रागीनि मैट की तो उनको उंके किये कि सजा जरूर मिलेगी तुम्हें तुम्हें सच में लगता है शायद तुम्हें पता नहीं है जब तक तुम्हारे पती को जेलोगी यहां रागीनी में देश छोड़के चली जाएगी, वो भी हमेशा के लिए नहीं, मैं रागीनी को कहीं नहीं जाने दे सकती, यह नहीं हो सकता नहीं, नहीं सर यह मिसिस रागीनी सिंगानिया का मेडिकल सर्टिफिकेट है उनकी तवियत कल से बहुत ज्यादा खराब है इसलिए आज उनका यहां अदालत में आप आना पॉसीबल नहीं है और मैं आपसे एक बात जानना चाहता हूँ हम किस बात का इंतजार कर रहे हैं कहां है मेंसिश रदात्रिपाठी जट साब शदा के इस कोट में देर से आने किया वज़े कुछ और है ऐसी क्या वज़ा हो सकती है जो अदालत के समय की इज़त नहीं कर पा रही है वो सुरी साल एक मिनिट जट साब वो वज़ा है इंस्पेक्टर किरण जट साब ये कल रात को जबरदस्ति हमारे घर में आगी और सबूतर पे नज़र रखने के बहाने हम सब को घर में बंद कर दियो इसलिए मजबूरन शदा को सबूत डूडने के लिए घर से भागना पड़े इसलिए मजबूरन मुझे वहां पर जाना पड़ा में बंद करेगी मुझे आपके इस एक्शन पर आपके खिलाफ कारवाई करनी पड़ेगी जद सहब मामला बहुत ज्यादा गंभेर हो गया था इसलिए मजबूरन मुझे वहां जाना पड़ा लेकिन इसका श्रद्धा का यहां ना पहुचने से कोई कनेक्शन नहीं है मिलोड पह भगवार, श्रद्धा खी को मुझे बचाने के लिए कहीं वो खुच किसी मुसिबत मना पड़ गई हो तुम्हें क्या लगता है ये गन मैं तुम्हारे हाथ में पढ़ने दोगी हाँ? ना पॉसिबल, ये एक लौता सबूत है जिससे ये पता चल सकता है कि रागिनी माम लगी राजसर का मुर्डर किया है और तुम्हारे पती की बेगुनाई का सबूत तुम्हें लेकर चले अब बाई श्रद्धा रुको तुम्हें ये सब करके अपनी रागिनी माडम का साथ देकर क्या मिलेगा तुम्हें वो तो ये सब करके देश चूर कर चली जाएगी तो फिर उनके किये का बोज्व तुम्हें अपने सर पर क्यो ले रही हो क्योंकि इससे मेरा बहुत बड़ा फाइदा है अब देखो रागिनी माम तो बच जाएगी ये तो पक्ता है और फिर वो चली जाएगी देश से बहार और यहां की ओक्तिस की सी-e-o जिस कुरसे के नीचे मैं हमेशा दब के रहती थी उस राज की वज़े से अब उस कुरसी पे बैठोंगी मैं फिलाल ना तुम्हे काम करो चुप चाप बैठी रहा है और अपने पती को फासी की सजा मिलने का इंतजार करो पाइ एक पाइ एक जज़ब बस थोड़ा हो ताम ज़े श्रदा बस आती होगी वो सकता है कि किसी के वज़े से वो कोई मुसीवत में पस गई हूँ आपर सुन्वाई के लिए भी एक समय तै होता है हम भी उसके उपर नहीं जा सकते मिस्टर त्रीपाटी माफ करिएगा सर पर हम यही समधाने की कोशिच कर रहे है कि राज को जो गोली लगी थी ना वो सामने से चली ही नहीं थी आजर साप, अभे और राज हमने सामने खीचा तानी कर रहे थे, कनकोले के, तो अगर गोली लगनी थी तो आगे से लगती ना, लेकिन गोली पीछे लगी थी सर अभे ने गोली नहीं चलाई है, गोली किसी और ने चलाई है, जो वहाँ पे था इनकी इस बयान का कोई आपके पास ठोच सबूत और गवाह है क्या? सबूत है, सबूत है, सर और वही लाने दीदू है, आप थोड़ा वक्त दे दीजे, बस वो आती ही होंगी, फीज मैं आपकी तकलीट को समझ सकता हूं, मिस्टर त्रिपाटी, पर अदालत के भी अपने तौर तरीके होते हैं, यह अदालत आपका घर नहीं कि जब मर्जीट चले आए, अब अदालत इससे ज़्यादा और इंतजार नहीं कर सकती मुझे सास्… आपे, आपे यह सम् झाल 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 इस्वाट दोजाश एकोना है हो गाँ चुड़ा! जद सहब, मिस्टर अभेत रिपार्थी को कुछ नहीं हुआ है ये सब इनका नया ड्रामा है, कोट का वक्त पर बात करने के लिए इंस्पेक्टर केरन माथूर, आप अपनी ड्यूटी कीजिए और डॉक्टर को अपना काम करने दीजिए यू अंडेस्टाइड? था जदाड़, जदाड़ की तो है यको इनका, घागनिय ने उसके साथ कुछ पर फिर गरतब निती तया है भी अच्छ शादब भी अच्छ पर इंस्पेक्टर केरन ने अबए एक ए वसका अपने कुछ किया हो इप उसके आलत देखिए पुलिस के उपर ऐसा इल्जाम बिना थोस सबूत के आप नहीं लगा सकती, पुलिस की इज़द कीजिए हलो, मां बोलो मां, मैं प्लेस अप भही ऑफिस में इंतजार करी है, मैं सबूत लेकर वही आ रहे हूँ अरे मुझे अभी के अभी एएपोट के लिए निकलना है और तुम हो की? मां, अभी अभी तुश्रदा से पंच के निकले हूँ, उसने मुझपर उल्टा हमला किया है, मैं इस सबूत अपने पास नहीं राख सकती, मां, प्लीज आप मही वेट कीजिए ठीक है, जल्दी आओ हर पार मेरे प्लान में एक नई रुकावट लेकर आती है इस श्रदा क्या हुआ डॉक्टर साब, सब ठीक तो है ना? यह अभी ठीक है अब ठीक है, बहुत टाइम बरबाद किया है इन्होंने, मिलोड अब आफ एसला सुना दीजिए इस केस की सुनवाई के लिए निठारित समय के उपर आज की कारवाई जा चुकी है, यह अदालत अब और ज्यादा इंतजार नहीं करेगी जितना इंतजार करना था कर लिया अभी क्या भी निकल नहीं होगा क्षुछ इसुछ श्रताव श्रताव जितना, जितना इ zona बाताव यादा बाया किसुन वाहे उत्वचर प्यात वह सलीए, श्रताव thinner उादा के बढ़ड पलागे पूर्त। बोलत के लिए तुमारा? बोलत के? रागीनि को पून लगाए! पून लगाए, रागीनि को पून लगाए! छोड़ोगी तुम के सब छोड़रै, जब तक तुम अपना गुनाह को बोल नहीं कर लेती। मैं तुम्हें छोड़ने वाली नहीं हो। तुम्हें जो करना है, तुम कर लो। क्योंकि मैं तो आज चाह रही है। और अगर तुमने मेरे रास्ते में की कोशिश की नहीं, तो याद रख रहे। अगर अपने पती को गोली मारने से पहले में नहीं सोचा, तो तुम्हारे साथ क्या कर सकते हूं यह तुम सोचू। गर उठाने और चलाने में बहुत फार कैश्रत था। मैं जानती हूं तुम गोली नहीं चलाऊगी। अगर अभे को सदा हो गई, तो मैं भी जी नहीं पाऊंगी। तो अगर मुझे मर नहीं है, तो क्यों ना वे तुम्हे साथ लेकर मरो। देख रुशा था, गन मीचे करो। तुम जो भी कहोगी, मैं वो मानने को ताइयार हूंगा। ले जाए इसे, मुझे अभी के अभी निकलना है, और मैं इसकी मनुष्शकल दुबारा नहीं देखना चाहते। और हाँ, अभे को तो जज आर्ट हासी देख कर रहेगा। मिस्टर अभेत रिपाटी, वोट अपना फैसला सुनाए, इससे, पहले, आप कुछ कहना, चाहेंगे क्या। सर मैं बस इतना कहना चाहता हूँ कि मैं जानता हूँ कि मेरी बुस्से की वज़र से मेरे अपने परिवार में बहुत कुछ साहे और सर मैं अपने बच्चों की कसम खा के कहता हूँ कि मैंने कोई खून नहीं की है ये सब बहुत पूराने पैतरे हैं जट साब भावनाओं में उल्जा कर अदालत को गुम्रा करने की लेकिन ये कानून का मंदीर है यहां भावनाएं नहीं सबूत चलते हैं जो मैंने पेश किये थे उनके हिसाब से इस केस का असली गुनेगार अभयत रिपाटी ही है सारे सबूतों और गवाहों को सुनने के बाद ये अदालत इस नतीजी पे पहुची है कि मिस्टर अभयत रिपाटी ने ही राज सिंगानिया का खून किया है अभयत रिपाटी को मिस्टर राज सिंगानिया के खून के इल्जाम में आई पी सी की धारा 302 के तहत फासी की सजा सब्सक्राइए यह रहानर अभयत पासी की सब्सक्राइए यह रहानर कि उस राज पार्टी पे रागिनी सिंगाने ने वो ब्रेसेट पहना था और जिस वक्त उनोंने कोली चलाई यह उनके हाथ पे उनके हाथ से तूद कर गिर किया था कि मैंने अपने पटी को नहीं मारा रहा रहा है वी पत्ताना चाते है कि वह उस्चे पंचा लेना चाते है किस बात का पदला मिसे सिंगानिया पती पहन कीजी का पत्ता है था पेरे पती राज के सब किस्मत से टकराती उलजी लकीरों को सुलज हाती शद्धा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाईए शिमारू उमंग झाल